एल्किन की रासायनिक अभिक्रियाओं में आज हम बात करेंगे ऑक्सीमर्क्यूरेशन, डीमर्क्यूरेशन, ऑक्सीमर्क्यूरीकरण व विमर्क्यूरीकरण। एल्कीनें मर्क्यूरिक एसिटेट के साथ जल की उपस्थिति में योग करके हाइड्रोक्सी मरकरी यौगिक बनाती हैं और इस क्रिया को ऑक्सीमर्क्यूरीकरण कहते हैं। यह मरकरी यौगिक सोडियम बोरोहाइड्राइड NaBH4 के साथ अपचयित होकर अल्कोहल बनाता है, वे मरकरी धातु के रूप में मुक्त हो जाती है। इस अभिक्रिया को विमर्क्यूरीकरण कहते हैं। अभिक्रिया में कुल मिलाकर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड पर जल के एक अणु का योग मार्कोनिकोफ के नियमानुसार होता है, जैसे प्रोपीन से टू प्रोपेनॉल की प्राप्ति होगी। नेक्स्ट है एडिशन ऑफ कार्बिन, कार्बिन का योग। एल्कीने कार्बिन के साथ योगात्मक क्रिया करके साइक्लोएल्केन बनाती है, जैसे प्रोपेन डाई एजोमेथेन के साथ अभिक्रिया करके मेथिल साइक्लोप्रोपेन बनाता है। अभिक्रिया की क्रियाविधि निम्न प्रकार से है, इसमें कार्बिन बनेगा और चूंकि इस अभिक्रिया में योगात्मक क्रिया के द्वारा चक्रीय यौगिकों का निर्माण हो रहा है, अतः इसे चक्रीय योग अर्थात साइक्लोएडिशन कहा जाता है। नेक्स्ट है हाइड्रोबोरीकरण, हाइड्रोबोरेशन। एल्कीने डाइबोरेन के साथ योगात्मक क्रिया करके ट्राई एल्किल बोरेन बनाती है। एथीन की जब डाइबोरेन से रिएक्शन होगी तो mono alkyl borane, di alkyl borane और फिर ट्राई एथिल बोरेन प्राप्त होगा। ये ट्राई एल्किल बोरेन अम्ल के साथ जल अपघटित होकर एल्केन बनाते हैं, जबकि क्षारीय हाइड्रोजन परऑक्साइड के साथ ऑक्सीकृत होकर एल्केनॉल बनाते हैं। ट्राई एथिल बोरेन के जल अपघटन से एथेन की प्राप्ति होगी और इसके ऑक्सीकरण से एथेनॉल की प्राप्ति होगी। कुछ असममित एल्कीनों की हाइड्रोबोरीकरण ऑक्सीकरण क्रिया को निम्न प्रकार से प्रदर्शित करा गया है। प्रोपीन से वन प्रोपेनॉल की प्राप्ति होगी, वन ब्यूटीन से वन ब्यूटेनॉल की प्राप्ति होगी, टू मेथिल प्रोपेन से टू मेथिल वन प्रोपेनॉल की प्राप्ति होगी, टू मेथिल टू ब्यूटीन से थ्री मेथिल टू ब्यूटेनॉल की प्राप्ति होगी। और इन अभिक्रियाओं के अध्ययन से स्पष्ट होता है कि हाइड्रोबोरीकरण ऑक्सीकरण अभिक्रिया में कुल मिलाकर एल्कीन अणु में जलयोजन होता है, जो मार्कोनिकोफ नियम के विपरीत होता है।
चूँकि जलयोजन मार्कोनिकोफ नियम के विपरीत हो रहा है, अतः इन अभिक्रियाओं से प्राथमिक तथा द्वितीयक एल्कोहल तो प्राप्त किए जा सकते हैं, लेकिन टर्शरी एल्कोहल अर्थात तृतीयक एल्कोहल नहीं बनाए जा सकते हैं। नेक्स्ट है फॉर्मल्डिहाइड का योग, एडिशन ऑफ फॉर्मल्डिहाइड। एल्कीनें फॉर्मल्डिहाइड के साथ योगात्मक क्रिया करके पहले डाइओल और फिर चक्रीय ईथर बनाती हैं। प्रोपेन वन थ्री डाइओल की प्राप्ति हो रही है और वन थ्री डाइऑक्सेन का निर्माण हो रहा है। अब हम बात करेंगे एल्कीनों की मुक्त मूलक योगात्मक अभिक्रियाओं की। सामान्य परिस्थितियों में एल्कीनें हाइड्रोजन हैलाइड के साथ इलेक्ट्रोफिलिक योगात्मक अभिक्रिया देती है। वे जो उत्पाद है वो मार्कोनिकोफ के नियम के अनुसार बनता है। यह अभिक्रिया आयनिक विधि के द्वारा संपन्न होती है, लेकिन खराश एवं मेयो ने बताया कि यदि इस अभिक्रिया में थोड़ी सी मात्रा में किसी कार्बनिक पेरोक्साइड की मिला दी जाए तो अभिक्रिया मुक्त मूलक क्रियाविधि के द्वारा संपन्न होती है तथा उत्पाद मार्कोनिकोफ के नियम के विपरीत बनता है। अतः इसे एंटी मार्कोनिकोफ लॉ अथवा विपरीत मार्कोनिकोफ नियम अथवा खराश प्रभाव अथवा पेरोक्साइड प्रभाव भी कहते हैं। मुक्त मूलक अभिक्रियाएं सामान्यतः श्रृंखला अभिक्रिया के द्वारा संपन्न होती हैं। वे तीन प्रकार के पदों में संपन्न होती हैं और इसकी क्रियाविधि को निम्न तरह से दिखा सकते हैं हम। ये पहला है श्रृंखला प्रारंभ करने वाला पद, जिसमें फ्री रेडिकल का निर्माण हो रहा है। फिर आगे श्रृंखला बढ़ाने वाले पद हैं और बाद में श्रृंखला को समाप्त करने वाले पद हैं, जहां दो फ्री रेडिकल आपस में मिलकर उत्पाद बना देते हैं। पराक्साइड प्रभाव केवल एच बी आर के द्वारा दर्शाया जाता है, एच सी एल तथा एच आई के द्वारा नहीं। इसका कारण यह है कि पराक्साइड प्रभाव में एच एक्स बंध का समांश विखंडन होता है। एच सी एल की बंध ऊर्जा का मान 102 किलो कैलोरी प्रति मोल है। एच बी आर की बंध ऊर्जा 87 किलो कैलोरी मोल से अधिक है, अतः ये बंध नहीं टूटता है। और दूसरा, एच आई की बंध ऊर्जा का मान 71 किलो कैलोरी प्रति मोल यद्यपि एच बी आर से कम है, लेकिन आयोडीन मुक्त मूलकों की क्रिया ऊष्माशोषी होने के कारण संपन्न नहीं होती है।